नमस्कार, मैं Pintu Singh Yadav आप सभी का स्वागत करते हैं। दोस्तों, भोजपुरी इंडस्ट्री के ट्रेंडिंग स्टार खेसारी लाल यादव का तांडव इस कदर रहता है कि भाई भोजपुरी इंडस्ट्री में इनसे कोई पंगा नहीं लेता है, इनसे कोई टक्कर नहीं लेता है, क्योंकि खेसारी लाल यादव का जलवा ही कुछ इस कदर होता है। अगर मैं बात करूं तो आपको पता होगा कि यूट्यूब म्यूजिक चार्ट में खेसारी लाल यादव ही भोजपुरी के ऐसे कलाकार हैं जो टॉप टेन में आए हुए हैं और पूरे वर्ल्ड में अगर भोजपुरी का कोई कलाकार है तो वो खेसारी लाल यादव है। तो इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि खेसारी लाल यादव के सामने भोजपुरी का कोई भी कलाकार, चाहे वो pawansingh हो, रितेश पांडे हो, समर सिंह हो, गुंजन सिंह हो या फिर कोई भी कलाकार ए टू जेड, वो कोई भी नहीं दिखता नजर आता है। इस कड़ी में आज मैं आपको बताने वाला हूं कि खेसारी लाल यादव के लास्ट अट्ठाईस दिन में जो व्यूज मिले हैं वो एकदम हिला देने वाले हैं। और मुझे लगता है कि भोजपुरी कलाकार तो छोड़िए, बॉलीवुड के कलाकार भी खेसारी लाल यादव के इस कारनामे को पकड़ने में कहीं ना कहीं मजबूर हो जाते हैं और वो भी इस चीज को नहीं पकड़ पाते हैं। दरअसल पूरे वर्ल्ड वाइड अगर मैं बात करूं तो ग्लोबली खेसारी लाल यादव को लास्ट अट्ठाईस दिन में सात सौ सत्तावन मिलियन व्यूज मिले हैं, यानी कि सात सौ सत्तावन मिलियन अपने आप में व्यूज मिलना एक बहुत बड़ी उपलब्धि है, बहुत बड़ी बात है। सात सौ सत्तावन मिलियन मिलना लास्ट अट्ठाईस दिन में। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर आप pawansingh का जाकर देखते हैं लास्ट अट्ठाईस दिन का, तो महज तीन सौ इकतीस मिलियन व्यूज मिले हैं। सोचिए, तीन सौ इकतीस मिलियन व्यूज जो है महज pawansingh को लास्ट अट्ठाईस दिन में मिले हुए हैं। और वहीं अगर मैं समर सिंह की बात कर लेता हूं, समर सिंह की, तो समर सिंह का अगर मैं देख लूं तो समर सिंह का जो आ, समर सिंह का तो पता नहीं आ ही नहीं रहा इसमें, तो अब क्या ही है। लेकिन आप अंदाजा लगा सकते हैं कि खेसारी लाल यादव जो है वो pawansingh से दुगना व्यूज लास्ट अट्ठाईस दिन में मिला हुआ है। अब लोग कुछ लोग कहेंगे कि, कि pawansingh का गाना रिलीज नहीं हुआ रहा है, तो तमाम तरीके की आप बातें कहें, लेकिन जो सच्चाई है कि खेसारी लाल यादव के जो लगातार व्यूज मिल रहे हैं वो अपने आप में कमाल है और वाकई कमाल का है। खैर, इस पर आप क्या प्रतिक्रिया देना चाहेंगे कमेंट बॉक्स के जरिए जरूर बताइएगा। धन्यवाद।